So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि चार जुलाई के इंपॉर्टेंट current affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि अभी नीदरलैंड के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं, तो आंसर होगा डिक शूफ। तो अभी डिक शूफ अभी इन्होंने नीदरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ले ली है। बात करें इन्होंने किन का स्थान लिया, तो आप जानते हो मार्क रूटे, जो कि अभी नीदरलैंड के प्रधानमंत्री थे, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और क्यों दे दिया आपको याद होगा, अभी नाटो नाटो के नए चीफ ये बनेंगे। नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, और ये उसके चीफ बनेंगे। और वहां पे अगर पूछूं ये किन का स्थान लेंगे नाटो में, तो जीन्स स्टोल्टेनबर्ग। तो इस तरह से ये तो चले जाएंगे नाटो में और इनका स्थान हो गया इधर खाली। तो अब नीदरलैंड के नए प्रधानमंत्री बन गए डिक शूफ, ये नाम आपको याद रखना है। तो अभी इस क्वेश्चन में मैं आपको दो हज़ार चौबीस के सारे इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स रिवाइज करवाने वाला हूं, और खास तौर पे वो प्रश्न जो किसी न किसी देश में प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट से रिलेटेड है। तो जितने भी इस तरह के प्रश्न बने हैं वो सारे हम रिवाइज करेंगे। लेकिन उससे पहले नीदरलैंड के स्टैटिक देख लेते हैं। ये रहा मैप में नीदरलैंड, कैपिटल होती है एम्स्टर्डम, करेंसी यूरो है, और प्रधानमंत्री तो यही हो गए डिक शूफ, इनका नाम याद रखना है। और आपको एक पॉइंट याद दिला दूं कि इसी साल दो हज़ार चौबीस में जो F I H hockey five S men's और वुमेन्स का जो वर्ल्ड कप हुआ था, पहले तो याद रखना ये इसका पहला एडिशन था, यानी कि पहली बार हुआ। कहाँ पे हुआ? ओमान की कैपिटल मस्कट में। पुरुषों का भी और महिलाओं का भी यहीं पे हुआ था। और अच्छी बात यह है हमारे लिए कि दोनों को किसने जीत लिया? नीदरलैंड ने। तो अच्छा इसलिए क्योंकि हमें ज़्यादा याद नहीं करना पड़ेगा। लेकिन उपविजेता अगर एग्जामिनर पूछ लेता है तो याद रखना महिलाओं वालों में तो रनर अप इंडिया रहा है और पुरुषों वाले में मलेशिया रनर अप रहा है। विजेता दोनों में नीदरलैंड रहा। तो ये तो नीदरलैंड की बात हो गई। चलो अभी मैं आपको रिवाइज करवाता हूँ। तो यहाँ पे मैं लगभग आपको thirty to thirty five appointments revise कराऊंगा जो किसी देश में प्रेसिडेंट या प्रधानमंत्री बने, तो बिल्कुल ध्यान से सुनना। जैसे तो ईरान की बात करें, आपको याद होगा ईरान के अभी जो प्रेसिडेंट थे कौन? इब्राहिम राइसी, उनका हेलीकॉप्टर एक्सीडेंट में निधन हो गया था। तो फिर उनकी जगह एक्टिंग प्रेसिडेंट बनाए गए कौन? मोहम्मद मोखबर। उसके अलावा साउथ अफ्रीका के भी राष्ट्रपति फिर से बन गए सिरिल रमाफोसा। आइसलैंड के राष्ट्रपति बने हल्ला टॉमस डॉटर। और अभी मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है क्लाउडिया शेनबाम। लिथुआनिया के राष्ट्रपति बने गीतानास नौसाद। चाड के प्रधानमंत्री अल्लामाय हालिना बने। चाड के राष्ट्रपति मोहम्मद इद्रिस डेबी बने थे। वियतनाम के राष्ट्रपति टू लैम बने। क्रोएशिया के प्रधानमंत्री ऑन्द्रेज प्लेंकोविक बने। स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर जॉन स्विनी बने।
पनामा के राष्ट्रपति जॉस राउल मुलिनो बने। सिंगापुर के प्रधानमंत्री लॉरेंस वोंग बने। आइसलैंड के प्रधानमंत्री बनर्जी बेनेडिक्टसन बने। स्लोवाकिया के राष्ट्रपति बने थे पीटर पेलेग्रिनी। मिस्र यानी कि इजिप्ट के तीसरी बार राष्ट्रपति बन गए Abdel Fattah al Sisi. Democratic Republic of Congo के प्रधानमंत्री जुडिथ सुमिनवा तुलुका बने। सेनेगल के राष्ट्रपति बासिरो डियोमाय फे बने। पुर्तगाल के प्रधानमंत्री लुइस मोंटेनेग्रो बने और आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री साइमन हैरिस बन गए। फिलिस्तीन के नए प्रधानमंत्री मोहम्मद मुस्तफ़ा बने। हंगरी के राष्ट्रपति तामस सुलियाक बने। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री एक तो शाहबाज शरीफ बने थे और पाकिस्तान के राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी बने। इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट प्रबोवो सुबियांतो बने। यमन के प्रधानमंत्री अहमद अवद बिन बने। अल सल्वाडोर के प्रेसिडेंट नयाब बुकेले बने थे। कजाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने ओल्जास बेक्टेनोव। फिनलैंड के प्रेसिडेंट बने अलेक्जेंडर स्टब। कोमोरोस के प्रेसिडेंट बने अजाली असोमानी। ग्वाटेमाला के नए प्रेसिडेंट बने बर्नार्डो एवरेलो। ताइवान के प्रेसिडेंट बने लाई चिंगते। फ्रांस के सबसे युवा व पहले समलैंगिक प्रधानमंत्री बने थे गैब्रियल एटल और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के प्रेसिडेंट बने फेलिक्स तसेसिकेदी। तो इस तरह से ये दो हज़ार चौबीस के जो सारे प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट बने थे किसी न किसी देश में, वो हमने रिवाइज कर लिए। और जब भी इस तरह का प्रश्न आता है हर बार ये शीट मैं आपको रिवाइज करवाता हूँ, तो जो नए स्टूडेंट हैं उनको टेंशन नहीं लेना है। मैं इतनी बार आपको यहाँ पे रिवाइज कराऊंगा, ये चीज़ें आपको यहीं पे याद होने लगेगी। जिस तरह से जो रेगुलर स्टूडेंट देखते हैं उनको ये चीज़ें याद होने लगी है। तो बस आपको रेगुलर बने रहना है और मेरे साथ साथ बोलना है, आपका काम हो जाएगा। अभी हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि अभी बिना ड्राइवर की ट्रेनों वाली देश की पहली मेट्रो लाइन कौन सी बन गई है, तो आंसर होगा मैजेंटा लाइन। तो दिल्ली मेट्रो की मैजेंटा लाइन ये बिना ड्राइवर की ट्रेनों वाली देश की पहली मेट्रो लाइन बन गई है। तो नोएडा के बॉटनिकल गार्डन स्टेशन से जनकपुरी वेस्ट तक जाने वाली इस लाइन पर उनतीस ट्रेनें अब बिना ड्राइवर के चल रही है। इन ट्रेनों में जो आगे ड्राइवर के कोच, ड्राइवर का केबिन लगा होता है उसे हटा दिया गया और कोच के छत पर एक खास तरह का कैमरा लगाया गया है, उसी से इसको कंट्रोल किया जाता है। तो आप सिंपल सा याद रखेंगे वन लाइनर फॉर्मेट में कि बिना ड्राइवर की ट्रेनों वाली देश की पहली मेट्रो लाइन कौन सी बन गई है, तो मैजेंटा लाइन। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहाँ पे शुरू हुई, तो आप कहोगे कोलकाता में। जो कोलकाता मेट्रो है वो भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो है। किस नदी के किनारे? जिस नदी के किनारे कोलकाता स्थित है, यानी कि हुगली नदी के किनारे। अगर मैं पूछूं दुनिया की पहली ड्राइवरलेस ट्रेन ये किस देश ने शुरू की थी, तो आंसर करना जर्मनी ने। अगर मैं पूछूं हाइड्रोजन से चलने वाली दुनिया की पहली ट्रेन कहां पे शुरू हुई थी, तो भी आंसर करना जर्मनी ने। और अभी एशिया की पहली हाइड्रोजन चलित ट्रेन शुरू की थी चाइना ने। वैसे तो भारत में भी शुरू होने वाली थी दिसंबर दो हज़ार तेईस में, लेकिन अभी तक तो हुई नहीं है। आगे देखते हैं कब तक होती है। अच्छा, एक और प्रश्न सुनो अगर पूछे कि भारत की पहली semi high speed regional rail service का नाम क्या है, नमो भारत रखा गया था, लेकिन फिर इसका नाम बदल के रैपिडेक्स कर दिया गया था, तो दोनों नाम याद रखना। और आपको याद है अभी एक देश ने पहली लग्जरी ट्रेन जिसका नाम है ड्रीम ऑफ the desert, इसको लॉन्च किया था। बता सकते हो किस देश ने? आंसर लिखा हुआ है सऊदी अरब। और अगर मैं पूछूं दक्षिण पूर्व एशिया की पहली हाई स्पीड रेलवे जिसका नाम वूश है, ये कहां पे शुरू हुई थी? तो आंसर करना इंडोनेशिया में। वे वैष्णव हैं, तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। और गाइस सेशन अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में एक बार वीडियो को शेयर जरूर कर देना। बस इतनी सी बात बोलूंगा बीच में। अब अगला प्रश्न देखेंगे। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा तीन जुलाई को। तो हर साल तीन जुलाई को international plastic bag free day के रूप में मनाते हैं हम लोग। उद्देश्य क्या है? हमारे पर्यावरण पर प्लास्टिक बैग के हानिकारक प्रभावों के बारे में जागरूकता बढ़ाना, तो याद रखेंगे इसे। और इसी से संबंधित दो तीन प्रश्न मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। एक तो ये याद रखना, प्लास्टिक बैग को बैन करने वाला, प्रतिबंधित करने वाला पहला देश कौन सा है दुनिया का? तो न्यूजीलैंड है। अगर पूछे प्लास्टिक कचरे से बनी सड़क बनाने वाला दूसरा सैन्य स्टेशन कौन सा बना, ये तो अभी रिसेंटली दो चार दिन पहले हमने current affairs में पढ़ा था, तो आंसर होगा जयपुर सैन्य स्टेशन। ये सड़क कितनी लंबी है पूछेंगे तो सौ मीटर लंबी है। और ये दूसरा है, पहला कौन सा था और कब बना था? तो दो हज़ार उन्नीस में नारंगी सैन्य स्टेशन असम गुवाहाटी में बना था ऐसा करने वाला। एक प्लास्टिक ओवरशूट डे भी याद रखना, दो हज़ार चौबीस में हम इसे पांच सितंबर को मना रहे हैं। और आपको याद होगा अभी उत्तर प्रदेश का पहला बायोप्लास्टिक पार्क ये कहाँ पे स्थापित होगा? लखीमपुर खीरी जिले में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसी से संबंधित है, ध्यान रखना। और जुलाई में अभी तक कौन कौन से दिवस हमने मनाए? देखो एक जुलाई को तीन दिवस मनाए थे, national doctor day, G S T day और नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे। और उसी तरह से दो जुलाई को भी हमने दो दिवस मनाए, एक तो विश्व खेल पत्रकार दिवस, वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे और वर्ल्ड यू एफ ओ डे। और अब ये तीन जुलाई को मनाया, तो ये ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि जुलाई दो हज़ार में भारत और किस देश के बीच में नोमैडिक एलिफेंट संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन हुआ? तो आंसर होगा मंगोलिया। तो अभी इसकी बात करते हैं, कौन सा एक्सरसाइज है नोमैडिक एलिफेंट है, ये याद रखना, भारत और मंगोलिया के बीच में होता है ये। अभी तीन से लेकर सोलह जुलाई दो हज़ार चौबीस तक ये होगा। दो हज़ार चौबीस में इसका ये सोलहवां संस्करण है। कहाँ पर होगा? मेघालय के उमरोई में। पिछले साल लास्ट ईयर ये पंद्रहवां संस्करण हुआ था। कहाँ पे? मंगोलिया के उलन बटोर में। इसका जो पहला संस्करण है वो दो हज़ार छह में हुआ था। और एक्सरसाइज वाला प्रश्न है, अभी शायद कल या परसों भी मैंने आपको जितने भी इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुए अभी तक वो सारे रिवाइज करवाए थे। चलो एक बार फिर से मैं आपको रिवाइज करवाता हूँ, आपका रिवीजन हो जाएगा। लेकिन उससे पहले मंगोलिया को हम देख लेते हैं मैप में कहाँ पर है ये मंगोलिया। तो ये रहा मैप में। तो मंगोलिया ये तो एशिया का ही देश है, कैपिटल उलन बटर है और करेंसी है मंगोलियन टोग्रेक। और प्रेसिडेंट कौन है? उखनागिन खुरेलसुख। देखो इस साल का जो पहला एक्सरसाइज था वो डेजर्ट साइक्लोन था, भारत और यू ए ई के बीच में हुआ था ये राजस्थान के थार रेगिस्तान में। फिर सहयोग काजिन हुआ, भारत और जापान के तटरक्षक बलों के बीच में हुआ था ये चेन्नई में। अयुथ्या एक्सरसाइज भारत और थाईलैंड के बीच में हुआ, ये पहली बार हुआ, पहला संस्करण था। साइक्लोन एक्सरसाइज ये दूसरा संस्करण था, भारत और इजिप्ट के बीच में हुआ ये इजिप्ट में ही। खंजर एक्सरसाइज ग्यारहवां संस्करण था, भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ ये हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। और स्टीड फास्ट डिफेंडर दो हज़ार चौबीस एक्सरसाइज ये नाटो ने इसका आयोजन किया था। Desert night exercise Bharat, France और यू ए ई के बीच में हुआ ये अरब सागर के ऊपर। सदा तनसीक एक्सरसाइज का पहला संस्करण हुआ था भारत सऊदी अरब के बीच में राजस्थान के बीकानेर में। वायु शक्ति एक्सरसाइज इंडियन एयरफोर्स ने इसका आयोजन किया पोखरण राजस्थान में स्थान में। मिलन एक्सरसाइज भारतीय नौसेना ने इसका आयोजन किया, पचास देशों ने लगभग हिस्सा लिया था, विशाखापत्तनम में हुआ। दोस्ती एक्सरसाइज का सोलहवां संस्करण हुआ था भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच में, कहाँ पे? मालदीव में। और समुद्र लक्ष्मण एक्सरसाइज भारत और मलेशिया के बीच में हुआ ये विशाखापत्तनम में। और सी डिफेंडर्स एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के तटरक्षक बलों के बीच में हुआ था ये अंडमान निकोबार के पोर्ट ब्लेयर में। और कटलेस एक्सप्रेस एक्सरसाइज ये सोलह देशों के बीच में हुआ था, भारत ने भी हिस्सा लिया था, भारत की तरफ से I N S तीर ने हिस्सा लिया था। पोर्ट विक्टोरिया सेशल्स में हुआ और सेशल्स के साथ हमने लिमिती एक्सरसाइज किया था सेशल्स में ही। टाइगर ट्रम्प एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के बीच में हुआ था भारत के पूर्वी समुद्री तट पर। Gagan Shakti exercise Indian air force ने आयोजन किया था, लगभग दस दिनों तक चला था, भारत के कई स्थानों पर हुआ था ये। धर्मा गार्जन एक्सरसाइज भारत और जापान के बीच में हुआ था ये राजस्थान में। डस्टलिक एक्सरसाइज पांचवा संस्करण था, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ था ये में। सागर कवच एक्सरसाइज भारत के जो भी समुद्री सुरक्षा एजेंसियां हैं उन्होंने इसका आयोजन किया था। विक्टस हैच की बात करेंगे तो अंतरिक्ष में पहली बार एक युद्ध अभ्यास कराने की घोषणा की थी अमेरिका की स्पेस फोर्स ने और उसका नाम रखा था विक्टस हैच। और पूर्वी लहर अभ्यास भारतीय नौसेना ने इसका आयोजन किया था। और गगन स्ट्राइक टू भारतीय सेना और वायुसेना के बीच में ये एक्सरसाइज हुआ था पंजाब में। शक्ति एक्सरसाइज भारत और फ्रांस के बीच में हुआ मेघालय के उमरोई में। तारकश एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के बीच में हुआ कोलकाता में। रेड फ्लैग एक्सरसाइज ये बहुसैन्य अभ्यास है, बहुत सारे देशों ने हिस्सा लिया, भारत ने भी लिया। और कहाँ पे? अमेरिका के अलास्का में, अमेरिका ही इसका आयोजन करता है। एक रिमपैक भी है, अमेरिका आयोजन करता है। रिमपैक होता है rim of the Pacific exercise, दुनिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज है, बहुत सारे देश हिस्सा लेते हैं, भारत ने भी लिया। भारत की तरफ से I N S Shivalik ने हिस्सा लिया था और अमेरिका के हवाई द्वीप में हुआ। एक जिमेक एक्सरसाइज हुआ था भारत और जापान के बीच में, जापान में हुआ था। और तरंग शक्ति एक्सरसाइज का आयोजन हम करेंगे, इंडियन एयरफोर्स इसका आयोजन करेगा इस साल अगस्त के महीने में। और एक कल भी हमने पढ़ा था मैत्री एक्सरसाइज भारत और थाईलैंड के बीच में हुआ, ये कहाँ पे हुआ? थाईलैंड में। तो ये दो हज़ार चौबीस के इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेज हैं, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से प्रोजेक्ट नेक्सस का सदस्य कौन सा देश नहीं है, नहीं पूछ रहा है, तो उत्तर हो जाएगा लाओस। अब बात करें पहले ये प्रोजेक्ट नेक्सस है क्या, तो पहले तो आप मुझे ये बताओ कि जब भी आपको दूसरे व्यक्ति के अकाउंट में पैसे सेंड करने होते हैं, तुरंत पैसे सेंड करने होते हैं, तो आप कर पाते हो क्या? आप कहोगे कर पाते हैं। कैसे? यू पी आई के माध्यम से, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। तो इसकी हेल्प से हम भारत में किसी भी व्यक्ति को इंस्टेंट पैसा, इंस्टेंट पेमेंट कर सकते हैं। पर अगर वो व्यक्ति भारत से बाहर किसी और देश में रहता हो तो फिर हम नहीं भेज सकते हैं। और इसी समस्या को दूर करने के लिए ये प्रोजेक्ट नेक्सस आया है। तो इसमें क्या होगा, तो इसमें आप उन सभी देशों में जो इस प्रोजेक्ट नेक्सस से जुड़े हुए होंगे, उन सभी देशों में किसी भी व्यक्ति को इंस्टेंट पेमेंट कर पाओगे, जैसे कि भारत में हम कर पाते हैं, लेकिन उसी देश के व्यक्ति को जो इस प्रोजेक्ट से जुड़े हुए होंगे। ठीक है, तो अभी शुरुआत में बात करें, आप पूछोगे कौन कौन से देश जुड़े हुए हैं, तो अभी शुरुआत में तो भारत और चार आसियान कंट्रीज इस प्रोजेक्ट में शामिल हुए हैं। जैसे भारत आसियान का देश नहीं है और आसियान में लगभग दस देश मिलेंगे आपको, लेकिन अभी शुरुआत में तो चार देश हैं जो आसियान से और एक भारत, ये जुड़ करके, ये मिल करके इस प्रोजेक्ट नेक्सस को शुरू कर रहे हैं। कौन कौन से देश हैं? एक तो भारत मैंने बोला, आसियान के चार कौन से देश? मलेशिया, थाईलैंड, फिलीपींस और सिंगापुर। वैसे भविष्य में और भी देश जुड़ेंगे और जल्दी हम देखने को मिलेगा कि इंडोनेशिया भी इसमें शामिल हो गया है, लेकिन अभी इन देशों ने मिलकर के इस प्रोजेक्ट नेक्सस को शुरू किया है। ये जो प्रोजेक्ट नेक्सस है ना, मतलब तो आपको समझ में आ गया क्या उद्देश्य है इसका, एक दूसरे देशों में इंस्टेंट हम पैसे को ट्रांसफर कर सकें, इसी के लिए इसको शुरू किया गया है। और ये कैसे होगा ये भी मैंने आपको बता दिया। जिस तरह से भारत में हम इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम के लिए यू पी आई को यूज करते हैं, इसी तरह से हर देश में कोई ना कोई इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम होगा। जैसे हमारे यहाँ यू पी आई है, किसी और देश में कुछ और होगा। तो इन्हीं सिस्टम को हम इस प्रोजेक्ट नेक्सस के माध्यम से आपस में जोड़ देंगे, तो फिर हम एक दूसरे देश में कोई भी व्यक्ति टू व्यक्ति, person to person, person to merchant आपस में क्विक ट्रांसफर कर पाएंगे पैसे का। ये बटन दबाया और ये पैसा गया। तो इस प्रोजेक्ट नेक्सस का कंसेप्ट किसके द्वारा लाया गया था? बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट के द्वारा। इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ तीस में, जिसका मुख्यालय बेसल स्विट्जरलैंड में है। क्या है ये? ये एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है और इसका प्राथमिक लक्ष्य है केंद्रीय बैंकों के लिए बैंक के रूप में कार्य करते हुए, मतलब ये जितने भी सेंट्रल बैंक है आप कह सकते हो उनका बैंक है। बैंकों का बैंक होता है ना, जैसे हमारा आर बी आई, उसी तरह से जो इसके मेंबर हैं, जितने भी देश इसके मेंबर हैं, तो उन देशों के सेंट्रल बैंकों का ये बैंक हो गया, उनके संघ के रूप में ये काम करता है, आप ऐसे समझो। और तिरसठ देशों के सेंट्रल बैंक इसके सदस्य हैं। इसके जनरल मैनेजर हैं ऑगस्टिन कार्स्टेंस कार्स्टेंस। तो प्रोजेक्ट नेक्सस आपको समझ में आ गया होगा, उम्मीद करूंगा। कौन कौन से देश इसमें शामिल हुए हैं अभी ये भी मैंने आपको बता दिया। अभी अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर पूछ रहे हैं कि एयर इंडिया के द्वारा कहां पर दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा फ्लाइंग स्कूल स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा अमरावती में। तो एयर इंडिया अमरावती में साउथ एशिया का सबसे बड़ा फ्लाइंग स्कूल स्थापित करेगा। ये देश में किसी भी भारतीय एयरलाइन के द्वारा खोला जाने वाला पहला स्कूल है और ये दो हज़ार छब्बीस तक शुरू हो जाएगा। अच्छा, आपको याद होगा अभी मध्य प्रदेश ने प्रधानमंत्री श्री पर्यटन हवाई सेवा शुरू की थी। और अगर मैं पूछूं कि दक्षिण पूर्व एशिया का सबसे बड़ा अलवणीकरण संयंत्र ये कहाँ पे बनेगा, यानी कि डिसैलिनेशन प्लांट, तो तमिलनाडु में। और आपको याद है भारत का पहला ए आई स्कूल ये कहाँ पे बना? तो केरल की कैपिटल तिरुवनंतपुरम में। और इस प्रश्न से याद रखना है एयर इंडिया ये कहाँ पर दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा फ्लाइंग स्कूल खोलेगा, तो आंसर होगा अमरावती में। बाकी एयर इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? गुरुग्राम हरियाणा में है और इसके चेयरमैन है एन चंद्रशेखरन। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं under twenty three Asian wrestling championship दो हज़ार चौबीस में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा पहले स्थान पे। तो हम बात कर रहे हैं under twenty three Asian wrestling championship दो हज़ार चौबीस की, कहाँ पे हुआ? जॉर्डन के अम्मान में हुआ ये। भारत ने टोटल आठ मेडल जीते, उसमें से चार गोल्ड हैं, दो सिल्वर है और दो ब्रॉन्ज है। और इस तरह से मेडल टैली में भारत पहले स्थान पर है, दूसरे पे कजाकिस्तान है और तीसरे पे किर्गिस्तान है। चार गोल्ड कौन कौन लेकर के आए? साहिल जागलान सत्तानवे किलोग्राम कैटेगरी में, अनिरुद्ध एक सौ पच्चीस किलोग्राम कैटेगरी में, जॉन्टी बानवे किलोग्राम कैटेगरी में और अभिमन्यु सत्तर किलोग्राम कैटेगरी में। और अगर आपको याद हो तो अभी अंडर सत्रह एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप दो हज़ार चौबीस भी यहीं पे हुआ था। वहां पे भारत ने ग्यारह मेडल जीते थे, जिसमें चार गोल्ड, दो सिल्वर और पांच ब्रॉन्ज थे। अभी दो पांच दिन पहले हमने पढ़ा था, तो वो भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में प्यूमा इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा रियान पराग और नीतीश कुमार रेड्डी को। ये जो रियान पराग और नीतीश कुमार रेड्डी हैं ये क्रिकेटर हैं। रियान पराग ये दो हज़ार अठारह में जो under nineteen cricket world cup हुआ था उसमें विजेता भारतीय अंडर नाइनटीन टीम के हिस्सा थे। वहीं नीतीश कुमार रेड्डी की बात करें तो ये ऑलराउंडर है, आंध्र प्रदेश से हैं ये नीतीश कुमार रेड्डी, और ये रियान पराग ये असम से हैं। और अभी इन दोनों खिलाड़ियों को प्यूमा इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अच्छा चलो इसी तरह से कुछ और इम्पोर्टेंट ब्रांड एम्बेसडर्स जो हमने पढ़े हैं वो मैं आपको रिवाइज करवाऊं। तो महेंद्र सिंह धोनी से शुरुआत करते हैं। ये स्वराज ट्रैक्टर के बने थे, जियो मार्ट के बने, लेज के बने थे, एस बी आई के बने थे, एक सिट्रियन इंडिया के बने थे, सिट्रियन एक कार कंपनी उसके बने थे। उसके अलावा चुनाव आयोग ने एक तो सचिन को और एक राजकुमार राव को राष्ट्र प्रतीक के रूप में घोषित किया था, मतलब नेशनल आइकॉन बनाया था।
सचिन को महाराष्ट्र सरकार ने मौखिक स्वच्छता अभियान के लिए स्माइल एम्बेसडर भी बनाया था और सेवलॉन इंडिया ने दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर सचिन को बनाया था। बाकी इन्फोसिस ने दो टेनिस प्लेयर हैं उनको ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया, एक राफेल नडाल जो कि स्पेन से हैं और एक ईगा स्वेटेक जो कि पोलैंड से हैं। बी पी सी एल ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया था राहुल द्रविड़ को। और आप कंफ्यूज मत होना क्योंकि बी पी सी एल का ही एक स्पीड पेट्रोल नाम से ब्रांड है, तो उसके लिए नीरज चोपड़ा को बनाया गया था। बाकी आप जानते ही हो आई सी सी वर्ल्ड कप हुए थे, उसमें शाहरुख खान बने थे ब्रांड एम्बेसडर, भारत उपविजेता रहा था, हुए तो भारत में ही थे, ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया था उसको। उसके अलावा सौरव गांगुली अभी पश्चिम बंगाल के बने थे, त्रिपुरा पर्यटन के बने थे, बंधन बैंक के और ड्रीम सेट गो के। Smriti Mandhana Gulf Oil India की गुवी की ब्रांड एम्बेसडर बनी और रवि शास्त्री फैनकोड के बने थे। और एक लुब्रिकेंट ब्रांड है मोबिल, उसके बने थे ऋतिक रोशन। और इससे पहले प्यूमा इंडिया के मोहम्मद शमी भी बन चुके हैं। एडिटेक स्टार्टअप है हेनरी हार्विन एजुकेशन, उसके बने थे चेतन भगत। बिस्लेरी की ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई थी दीपिका पादुकोण, ये हुंडई मोटर की भी बनी थी। बोट के बने थे रणवीर सिंह। और अभी पहली बार फिट इंडिया मूवमेंट के ब्रांड एम्बेसडर नरेंद्र कुमार यादव बनाए गए थे, I R S अधिकारी हैं। एवररेडी सेल आते हैं, उसके ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा बने थे। बाकी मैंने आपको पीछे बताया था बी पी सी एल का जो स्पीड पेट्रोल ब्रांड है उसके भी बने। स्पेस इंडिया की संजना सांगी बनी थी। यूनिसेफ इंडिया इंपॉर्टेंट है, करीना कपूर बनी थी। और मुथुट ग्रुप के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान बने। तो भारत सरकार ने तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर पी वी सिंधु को बनाया था। और अभी लेटेस्ट हमने पढ़ा था कि संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी agency United Nation refugee agency ने किसे अपना ग्लोबल ब्रांड किसे अपना ग्लोबल गुडविल एम्बेसडर बनाया था, तो आंसर होगा थियो जेम्स को, ये ब्रिटिश एक्टर है, तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में स्मार्ट सिटी मिशन को कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है, तो आंसर होगा मार्च दो हज़ार पच्चीस। तो अभी केंद्र सरकार ने स्मार्ट सिटी मिशन को दो हज़ार पच्चीस तक के लिए बढ़ा दिया गया है। और पूछे ये शुरू कब की गई थी, दो हज़ार पंद्रह में। क्या उद्देश्य है? भारत के सौ शहरों को स्मार्ट शहर के रूप में विकसित करना। और इसके नोडल मंत्रालय के रूप में काम कर रहा है आवास व शहरी कार्य मंत्रालय। अब प्रश्न ये भी बन जाएगा, अभी नए Cabinet Ministers बने हैं ना, तो ये मंत्रालय अभी किसके पास आ गया? पिछली बार तो हरदीप सिंह पुरी के पास था, जिनके पास पेट्रोलियम गैस मंत्रालय भी है, लेकिन अभी आवास मंत्रालय किसको दे दिया गया? याद रखना जो हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर जी के पास ये मंत्रालय है। अगर आप में से कोई स्टूडेंट crack exam चैनल पे फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो आपको बता दूं, Cabinet Ministers को याद रखने का एक छोटा सा ट्रिकी वीडियो मैंने बना दिया है, बहुत ही बेहतरीन वीडियो है। अगर आप सारे मिनिस्टर्स के नाम एक ही बार में याद करना चाहते हो बिना टेंशन फ्री, तो वो वीडियो ज़रूर से देख लेना, एग्जाम में बड़ी मदद करेगा, क्योंकि मंत्रालयों से प्रश्न तो एक न एक आएगा ही सही आपके एग्जाम में, तो आप वहाँ पे गलती ना करो, सोचने में टाइम वेस्ट ना करो, तो वो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। सिंपल सा सर्च करना crack exam cabinet ministers tricks three point zero, video आपके सामने आ जाएगा अपना। ठीक है, अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसे नए डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के रूप में नियुक्त किया है? तो एक तो पवन कपूर को और टीवी रविचंद्रन को, दोनों को। तो अभी केंद्र सरकार ने याद रखना टीवी रविचंद्रन और पवन कपूर को नए डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के रूप में नियुक्त किया है। ये जो टीवी रविचंद्रन है इनको विक्रम मिस्त्री की जगह नियुक्त किया गया है। विक्रम मिस्त्री आपने अभी नाम सुना होगा, अभी हमारे नए विदेश सचिव बने थे ये। और ये जो टीवी रविचंद्रन है अभी तक ये इंटेलिजेंसी ब्यूरो के डेप्यूटी चीफ और स्पेशल डायरेक्टर हुआ करते थे। वैसे हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? अजीत डोभाल है। तो गाइस ये था आज का आपका current affairs का सेशन। कमेंट करके जरूर बताइएगा सेशन कैसा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अगर आपने अभी तक नहीं किया तो दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में एक बार शेयर जरूर करना इस वीडियो को। चलो अभी कल के current affairs का मैं आपको क्विक रिविजन करा दूं, फिर हम सेशन एंड करते हैं। तो यहाँ पे हम तीन जुलाई के इंपॉर्टेंट current affairs का क्विक रिविजन करेंगे। पहला प्रश्न पूछ रहे भारत और किस देश के बीच मैत्री अभ्यास हुआ? ये भारत और थाईलैंड के बीच में हुआ। फिर पूछा भी किस राज्य ने किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एन टी आर भरोसा पेंशन योजना शुरू की? तो आंध्र प्रदेश। फिर पूछा विश्व खेल पत्रकार दिवस मनाया गया दो जुलाई को। फिर पूछा किस राज्य में मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना शुरू हुई? राजस्थान। फिर पूछा किस बैंक ने एम एस एम ई सहज नाम से एक ऑनलाइन लोन सॉल्यूशन लॉन्च किया? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। फिर पूछा लॉस एंजल्स में इंडियन फिल्म फेस्टिवल में अभी किस भारतीय फिल्म ने ग्रैंड जूरी अवार्ड जीता? तो गर्ल्स will be girls ने। फिर पूछा लोकार्नो अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए? शाहरुख खान। और उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव बन गए हैं मनोज कुमार सिंह। और फिडे वर्ल्ड चैंपियनशिप दो हज़ार चौबीस कहाँ पे होगा? तो सिंगापुर में होगा। और आखिरी प्रश्न पूछा था भूपिंदर सिंह रावत का निधन हो गया, उनका संबंध किससे है? फुटबॉलर थे वो। अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था अंतरिक्ष में एक हज़ार दिन पूरे करने वाले पहले व्यक्ति कौन बन गए? तो आंसर होगा ओलेग कोनोनेंको। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।